हेलो फ्रेंड, एक बार फिर आपका स्वागत है Kanchan Life Line चैनल पर। आज मैं माइप्रो इजी वेप steam inhaler की जानकारी लेकर आई हूँ। यह इस्तेमाल करना बहुत ही आसान है। इसे इस तरह से ऊपर से खोलना है और इस तरह इसमें नाप दी गई है जहाँ तक आपको पानी इसमें डालना है। और आप चाहें तो इसमें भाप के लिए कैप्सूल या फिर कुछ हर्बल ऑयल वगैरह डाल सकते हैं। उसके बाद इसको आप बंद करके अच्छे से और ये प्लग लगा देना है। और जब यह अच्छे से गर्म हो जाता है तो आप प्लग निकाल के और आप इससे भाप ले सकते हैं। और फिर ज़रूरत पड़ने पर आप इसे फिर से गर्म करने के लिए फिर से आप इसे प्लग लगाकर और स्विच ऑन कर सकते हैं। आप चाहें तो इसे भाप लेते समय टॉवेल सिर से ढक सकते हैं, लेकिन अगर ना चाहें तो आप ऐसे ही आप इससे भाप ले सकते हैं। और अगर आप ज़्यादा समय तक भाप लेते हैं तो इसका पानी ज़रूर चेक कर लें। साथ ही इसमें पानी, इसमें साफ़ और हल्का पानी ही डालें। जैसे कि पूरा देश इस समय coronavirus का प्रकोप झेल रहा है और इस महामारी की दूसरी लहर ने हर तरफ कोहराम मचा दिया है। लोगों के मन में COVID-19 को लेकर बहुत ज़्यादा खौफ है, क्योंकि रिपोर्ट्स की माने तो अब ये वायरस हवा में भी मौजूद है। ऐसे में सभी को बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। घर से बाहर निकलने पर डबल मास्क, ग्लव्स और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करने के अलावा एक काम और कर सकते हैं जिसमें इस संक्रमण से काफ़ी हद तक बचाव होगा। इसके लिए आपको ज़्यादा एफर्ट करने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आपको इसमें पानी गर्म करके इससे भाप लेना है। रोज़ाना स्टीम लेने से फेफड़ों को मजबूत बनाया जा सकता है, जो कि ये संक्रमण से लड़ने में सक्षम बन सके। जैसे अपने हाथों को सैनिटाइज़र से साफ़ करते हैं, ठीक वैसे ही स्टीम अंदर जाकर फेफड़ों को सैनिटाइज़ करता है। रोज़ाना पाँच मिनट तक भाप लेने से वायरस से बचाव हो सकता है। साथ ही दिन में दो से तीन बार से ज़्यादा भाप नहीं लेनी चाहिए। साथ ही एक बार में पाँच मिनट से ज़्यादा भाप भी नहीं लें। और इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि भाप लेते वक्त मुंह खुला रखना चाहिए, यानी आपको मुंह से सांस लेकर भाप तक पहुंचाना है।
और अगर आप सिर्फ पानी से भाप लेते हैं तो भी ये फ़ायदेमंद है, लेकिन अगर आप पानी में लौंग या दालचीनी डाल सकते हैं। अगर आपको जुकाम है या फिर नाक बंद है तो पानी में विक्स डाल सकते हैं या भाप लेने वाले कैप्सूल भी आते हैं। साथ ही संतरे या नींबू का छिलका, लहसुन, अदरक और नीम या तुलसी की पत्तियां डालकर भी स्टीम लेने से भी फ़ायदा होता है। और भाप लेते समय कुछ सावधानी भी रखनी चाहिए। भाप लेते समय अक्सर लोग ये गलती करते हैं कि पंखा, एसी या कूलर चलने देते हैं। अगर आप भी ये गलती कर रहे हैं तो सावधान हो जाएं। भाप लेते समय और भाप लेने के बाद हवा में मत बैठिए। साथ ही कुछ घंटे तक ठंडा पानी भी मत पीजिए, इससे आपकी सेहत को नुकसान पहुंच सकता है। और साथ ही स्टीम लेने के लाभों को लेकर एक्सपर्ट का मानना है कि यह आपकी नाक खोलने और रेस्पिरेटरी समस्याओं से आपको राहत दिला सकता है, लेकिन कोरोना जैसे वायरस का अंत कर दे ऐसा कहना बेहद मुश्किल है। ऐसे में केवल इस उपाय पर निर्भर रहना बेवकूफ़ी हो सकती है। इस उपाय को अपनाते हुए अधिक सावधानी बरतने की भी आवश्यकता है। गर्म भाप लेना एक चिकित्सकीय तरीका है और इससे नाक और गले के माध्यम से फेफड़ों तक गर्म हवा पहुंचती है, जिससे काफ़ी राहत मिलती है। गर्म भाप से आपकी नाक बंद नाक खुलती है और आसानी से सांस लेने को मिलती है। गर्म भाप लेने से शरीर का तापमान बढ़ता है, जिससे ब्लड वेसल यानी रक्त धमनी का विस्तार हो जाता है। इससे ब्लड सर्कुलेशन में सुधार होता है। साथ ही स्किन के छिद्र खुलते हैं और रंगत लौट आती है। इतना ही नहीं, तापमान के बढ़ने पर इम्यून सिस्टम बढ़ता है। इससे बैक्टीरिया और कीटाणुओं के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए मजबूत प्रतिरोधक का भी उत्पादन बढ़ जाता है। और गर्म भाप से ऊपरी श्वसन तंत्र की बीमारियों को सही किया जा सकता है। पानी में हर्बल और तेल डालकर भाप लेने से सांस की समस्याएं को जल्द ही खत्म किया जा सकता है। लेकिन कभी भी 10 मिनट से ज़्यादा तक भाप न लें। साथ ही बच्चे, गर्भवती महिलाएं या अस्थमा के रोगी भी भाप लेते समय सावधानी ज़रूर बरतें। तो फ्रेंड, इस तरह से यह steam inhaler सेहत और सुंदरता दोनों के लिए ही फ़ायदेमंद है। चाहे सर्दी जुकाम हो या फिर त्वचा की देखभाल, भाप लेना एक बेहतरीन कारगर प्रक्रिया है। बगैर किसी साइड इफ़ेक्ट के कई स्वास्थ्य और सेहत के फ़ायदे इससे हो सकते हैं। सर्दी जुकाम और कफ होने की स्थिति में भाप लेना रामबाण उपाय है। भाप लेने से न केवल आपकी सर्दी ठीक होगी, बल्कि गले में जमा हुआ कफ भी आसानी से निकल सकेगा और इससे किसी तरीके की परेशानी भी नहीं होगी। साथ ही त्वचा की गंदगी को हटाकर अंदर तक त्वचा की सफाई करने और त्वचा को प्राकृतिक चमक प्रदान करने के लिए भाप लेना एक बेहतरीन तरीका है और बिना किसी मेकअप प्रोडक्ट का इस्तेमाल किए यह तरीका स्किन को ग्लोइंग बना सकता है। साथ ही अस्थमा जैसी स्वास्थ्य समस्याओं में भी आप भाप लेना काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होता है। डॉक्टर ऐसी परिस्थिति में भाप लेने की सलाह देते हैं ताकि मरीज को राहत की सांस मिल सके। और चेहरे की मृत त्वचा को हटाने एवं झुर्रियों को कम करने के लिए भी भाप लेना एक बढ़िया उपाय है। यह त्वचा को ताजगी देता है, जिससे तरोताज़ा नज़र आते हैं और त्वचा की नमी भी बरकरार रहती है। साथ ही अगर चेहरे पर मुहासे हैं तो बिना देर किए चेहरे को भाप दीजिए। इससे रोमछिद्रों में जमी गंदगी और सीबम आसानी से निकल पाएगा और त्वचा साफ हो पाएगी। और सर्दियों का मौसम शुरू होते ही अधिकतर लोगों को सर्दी, जुकाम, खांसी और फ्लू जैसी बीमारियां शुरू हो जाती हैं। इन बीमारियों से निपटने के कई घरेलू नुस्खे हैं। इनमें से एक गर्म पानी का भाप लेना भी है। गर्म पानी का भाप लेना एक सरल और तुरंत राहत पहुंचाने वाला यह तरीका है। इसके लिए आप इस steam inhaler का इस्तेमाल कर सकते हैं। सांस लेने की समस्या होने पर पानी में नीलगिरी या पाइन यानी चीड़ को गर्म पानी के साथ भाप ले सकते हैं। साथ ही ब्रोंकाइटिस यानी श्वसन शोथ की प्रॉब्लम होने पर तुलसी, लौंग, नीलगिरी और मेहंदी डालकर भाप ले सकते हैं। साथ ही ठंड में गर्म पानी में अदरक, लौंग और मेहंदी को गर्म पानी में डालकर तौलिए से ढककर भाप ले सकते हैं। और खांसी के वक्त पानी में इलायची, पुदीना, मेहंदी को डालकर भाप ले सकते हैं। और inflamed साइनस की समस्या में तुलसी, चाय के पेड़, नीलगिरी, पुदीना के साथ भाप ले सकते हैं। और सुंदरता के लाभ के लिए भी भाप ली जा सकती है। हालांकि भाप के बहुत फ़ायदे हैं और यदि त्वचा बहुत तैलीय है तो इसे महीने में एक बार या दो बार ले सकते हैं, लेकिन यदि त्वचा विकार रोसेशिया हो या त्वचा बेहद संवेदनशील हो तो भाप लेने से पहले त्वचा विशेषज्ञ से परामर्श ज़रूर कर लेना चाहिए। और रिसर्च के अनुसार कहा जा रहा है कि रोज़ाना दिन में दो बार स्टीम लेने से कोरोना संक्रमण से बचा जा सकता है। साथ ही यह भी कहा गया कि अस्पताल के स्टाफ कम से कम चार हज़ार से भी ज़्यादा कोरोना पॉजिटिव मरीजों के सीधे संपर्क में आए थे। बावजूद इसके अब तक उनके अस्पताल का एक भी स्टाफ कोरोना पॉजिटिव नहीं पाया गया है। इसका सबसे बड़ा कारण है अस्पताल के स्टाफ का स्टीम लेना। और स्टीम लेने की प्रक्रिया यह बताई गई कि सिर्फ सादे पानी से दिन में दो बार स्टीम लेना है। इसके लिए सबसे पहले अपनी नाक से स्टीम को सांस के ज़रिए शरीर के अंदर लें और उसे मुंह से बाहर छोड़ें। उसके बाद यह प्रक्रिया दस बार दोहराएं। इसके बाद ठीक इसके विपरीत प्रक्रिया करें, यानी मुंह से स्टीम शरीर के अंदर लें और नाक से छोड़ें। इस प्रक्रिया को भी दस बार करें। इस पूरे प्रोसेस में दो से तीन मिनट से ज़्यादा का समय नहीं लगता है। वैसे तो सादे पानी से भाप ली जा सकती है, लेकिन अगर अरोमा पसंद है तो आप स्टीम लेने वाली पानी में अजवाइन या यूकेलिप्टस का तेल भी मिला सकते हैं। तो फ्रेंड, इस तरह से आयुर्वेद एक्सपर्ट steam inhalation की प्रक्रिया को बेहद फ़ायदेमंद मान रहे हैं। उनके अनुसार अगर देश में हर व्यक्ति रोज़ाना दिन में दो बार स्टीम लेना शुरू कर दे तो कोरोना के मरीजों की संख्या कम करने में मदद मिल सकती है। तो फ्रेंड, इस तरह से इस घरेलू नुस्खों में भाप लेना सबसे ज़्यादा कारगर है, जिसमें हमें जल्दी ही राहत मिलती है। यही नहीं, कोरोना के खिलाफ लड़ने में भाप लेना बहुत कारगर है। वहीं कुछ एक्सपर्ट यह मानते हैं कि भाप लेने से COVID-19 पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। हालांकि कुछ डॉक्टर्स अपने प्रिस्क्रिप्शन में भाप लेने की सलाह देते हैं। भाप लेते समय इस बात का ध्यान रखें कि कहीं गर्म पानी बाहर न आ न बह रहा हो, इससे आपको नुकसान हो सकता है। साथ ही इस बात का ध्यान रखें कि आप दिन में दो बार से ज़्यादा स्टीम ना लें, क्योंकि ज़्यादा स्टीम लेने से चेहरा और नाक ड्राई हो सकता है, जिससे फंगल या बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने का खतरा बना रहेगा। साथ ही भाप लेते समय अपने पास तौलिया ज़रूर रखें। तो फ्रेंड, इस तरह से भाप लेने के साथ साथ कम रोज़ कम से कम तीस मिनट का समय ज़रूर निकालें और योग ज़रूर करें। साथ ही खाने पीने का ध्यान रखें। जो भी खाना खा रहे हो कोशिश करें कि उसमें हल्दी, जीरा, धनिया और लहसुन का इस्तेमाल ज़रूर करें। साथ ही जित दिन भर में जितने बार भी पानी पिएं उन्हें हल्का गर्म करके ही पिएं। साथ ही ख़ास तौर पर ठंडे पानी से फ़िलहाल परहेज करें। और अपने शरीर की प्रतिरोधक क्षमता मजबूत करने के लिए दिन में कम से कम एक या दो बार हर्बल चाय या काढ़ा ज़रूर पिएं। और गले में खराश की समस्या है तो गुड़ या शहद के साथ लौंग का पाउडर मिलाकर इसे दिन में दो से तीन बार खाएं। अगर सूखा कफ या गले में खराश की समस्या लंबे समय तक रहती है तो किसी डॉक्टर को ज़रूर दिखाएं। और साथ ही यह कहा जा रहा है कि विटामिन सी के भरपूर सेवन से कोरोना के संक्रमण को ठीक करने में मदद मिल सकती है, लेकिन सच्चाई यह है कि विटामिन सी के नियमित सेवन से आपकी प्रतिरोधक क्षमता अवश्य बढ़ती है, लेकिन इसके अत्यधिक सेवन से बचना चाहिए। बहुत ज़्यादा विटामिन सी लेंगे तो उससे भी आपको नुकसान हो सकता है। और साथ ही होममेड यानी घरेलू फेस कवर पहनने से पहले उसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेना बेहद अहम है। फेस कवर या होममेड मास्क पहनने से पहले हाथों को साफ़ या सैनिटाइज़ करना न भूलें।
साथ ही एक बार इस्तेमाल करने के बाद बिना धुले फेस कवर दोबारा न पहनें। इसके अलावा अपनी पर्सनल हाइजीन को मेंटेन करें, पहना हुआ मास्क किसी और के साथ साझा न करें। तो फ्रेंड, इस तरह से इजी वेप steam inhaler और कोरोना से जुड़ी जानकारी आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।